लेकिन विश्वास का गहराई उसी से मापा जाता है इसा हम बोलता है सत्य बोलो अरे सत्य क्या है सत्य के विशे में हमका क्या ग्यान है हम यदि बोलेंगे मेरा कप्रा काला नहीं है ये सत्य हुआ ना मेरा काला कप्रा है सफेद है मैं बोला ये लाल भी नहीं है, ये भी सत्व हुआ, और मैं बोला ये सफेद है, ये भी सत्व हुआ, तो तीनों तो सत्व बोले, तो कुन सत्व को पकरेंगे, इस सत्व के ग्यान के लिए ही गुरू को पकड़ना जैरूरी है, और ये गुरू ग्यान हमको एक से दूस्ता, द संघात के बिना बिवर्तन नहीं होता है, इवोलूशन, पहले हमारा पूछ था, संघात आया, परिवेश से, समाद से, परिवेश समाद से होके, हम आज इंसान हो, हो सेपियन्स में बदलाव में आये, और जो मैं हूँ, वैसा ही रहूंगा, जिन्देगी भर, इसमें बदलाव नहीं आगा, जब तक न आउटरली कोई फोर्स डाला जाएगा, ये भी नियूटन का एक, विज्ञान का एक नियम है, कि जब तक इसमें बल प्रयोग नहीं होगा, जो जैसे हैं, वैसा ही रह जाएगा, मेरे परेशान ही है, परेशान ही में ही रह जाएगे, मैं खुश हाली हूँ, खुश हाली में रह जाएगा, मेरे पास पैसा है, लेकिन असान्ती है, वैसा ही रह जाएगा, जब तक न बल प्रयोग होगा उसमें, बल प्रयोग क्या, गुरु बल, गुरुबल का प्रयोक किजिए जिंदेगी में हड में बदलावाएगा सब चीज में बदलावाएगा और हम जो बोलें बिश्वास बिश्वास पुरुसी में हो सकता है जब आप बोलिएगा ठीक है? बोलते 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 एक दिन ऐसा होगा बिश्वास हो जाएगा बिश्वास आप कायम किजिए आप जो भी बोलेगा ऐसा ही होगा मेरे साथ आये है अनिल धोसिया नाम का एक लरका वो कलकाता में रहता है देवगर में जाने वाला था एक दल तो उनका बच्चे होने का था बच्चे का डेलिवरी का डेट आगे बढ़ गया कम से कम 10-15 दिन ओभर हो गया डेलिवरी भी नहीं हो रहा है पानी भी नहीं टूट रहा है उसका पेन भी नहीं हो रहा है उसका औरत का औरत रहता था आसान सोल देवगर से दो घंटे की दूरी में तो वो लोग कलकाता से जो जाने वाले थे तो जो इंसान को भेजना था देवगर तो वो बोले नहीं जाएंगे हम मेरा पत्नी का डेलिवरी है, क्राइसिस में है हमको वहाँ जाना है तो यह अनिल बावु ने उसको थपर मारके बोला, जाएए आपका बेटा हो जाएगा, चलिए उसका बिशपास था, देवगर जाओगे ठाकुर बारी जाओगे, सब तुम्हारा मंगल होगा, उसका बिशपास से वो धाकिला, पहुंचा हो वहाँ देवगर देवगर पहुंचा, काम निपट लिया, शाम को फोन कर रहा, तब टेलीफोन बूत का जमाना था, टेलीफोन बूत से सहसुज़ाल में फोन किया, बुला रहे, तुमको तो खोज रहते हैं घर से बहुत देशता है तो तुम्हारा एक बच्चा हुआ है लरका हुआ है, बिश्वास बिश्वास, आप खुद में पैदा किजिए, दूसरे को बुलिए खुद में बिश्वास किजिए खुद का बिश्वास को बुलिए, कभी बोलते हैं बगल वाले किसी घर की में कि मैं ठाको जी का दिखशेत हूँ हम लोग बहुत सारे आदमी हैं नहीं बोलते हैं चुप, मौन रहते हैं कि बोलने से शर्मिंदा हो जाएगा मेरे गुरु है ये बोलने से शर्मिंदा महसुस करते हैं और गुरु कृपा पातने की परत्न करते हैं मन में कैसे होगा? हम क्या कर रहे हैं? इसको धोका दे रहे, खुद को धोका दे रहे क्योंकि मेरे ठाकूर चाहते हैं, सब कोई मंगल में रहे हम जो जाजन करते हैं, ये वो चाहते हैं, इसलिए जाजन करते हैं ठीक है? मेरे में कमी है, इसलिए हम नहीं बोलते हैं अरे दिया तले अंधेरा नहीं रहता है, दिया तले तो अंधेरा ही रहता है, मेरा अंधेरा है, वो आग का तो अंधेरा नहीं है, दिया देखें हैं न सब कोई, दिया जो पकर के रखा है आग ने, उस आग का तो अंधेरा नहीं रहता है, रहता है उस दिया का, जो आग को प कर दो जाजन वे दि करते रहेंगे तो वो बिपलब आएगा, वो प्लावन आएगा, वो लहर आएगा, उस तभी समाज में बदलावाएगा, हम बच्पन में किरिकेट खेलते थे, तो फिल्डिंग के समय में भागते थे, मेरे दोस्त लोग बोता है, ये बहुत कामचोर है, तो हम फिल्डिंग में उसी जगह मे खेलने के लिए, तो देखें कि बैटिंग भी हमको शिखाना पर है, बॉलिंग भी शिखाना पर दो, फिल्डिंग भी सिखाना, और वो के साथ जब फिल्डिंग करते थे, सबसे कठी जगहा है, सबसे ज्यादा बॉल जाता है, क्योंकि हम पर एक टो बोज आ गया, दाइत तो आप लीजिए, जब परोस्त में बोलिएगा बात, मंगल की बात तो मेरे में जो कमी है उसमें भी हम हाथ देंगे कि ये से कमी को कम से कम प्रादर्शन ना कर जाए ठीक है? प्रादर्शित नहीं करना चाते हैं मेरे कमियां को तो कमियां को जब हम प्रदर्शन नहीं करेंगे तो वो धकते जाएगा आहिस्ता वो मेरे शरीश से ही मेरे हिस्से से ही वो निकल के फिर हम और बेटर इंसान में बदल जाएगे कोई बावाईदार नाम का कोई जादू नहीं है ना कोई आस्मान में कोई ठाकुजी रहते हैं जब तक ना हम उसको पकर रहेंगे तो कोई ऐसा नहीं आएगा ठीक है केरी पेकर का नाम सुने है कोई-कोई जो एक दिबसिय क्रिकेट में बदलाव ले आये थे बहुत आमीर आदमी थे आठ मिनट के लिए उसका मौत जैसा हो गया जब मौत के चंगुल से वो आठ मिनट तक उसका कोई जान नहीं था बोड़ी में और जब निकल के आए तो संगवादीक सर्थे नियूज वाले सर्थे तो बोले कि बहुत आनद की बात है कि वहाँ कोई नरक नहीं देखा और एक दुख की बात है वहाँ स्वर्ग भी नहीं देखा स्वर्ग रहता है मेरे कर्म में मैं कर्म करूँ ठीक तो मेरे स्वर्ग यहीं है कोई आस्मान में कोई स्वर्ग बैठा नहीं रहेगा आस्मान में कोई इश्वर नहीं आएंगे हमको उद्धार करने, वो मार्ग दर्शन करवा देंगे, ये चलो ये मार्ग, एक इंसान जब आया था झाल